जिर्ख पुर्के दाबा साहिब गाव में उस समय दैशत का मखौल बन गया जब एक इलेक्ट्रोनिक्स गुदा में अच्छानक आग लगते आगजनी की इस घटना में लागों का समान चलकर खाक हो गया जानकारी के मताबिक देरात एक रागी ने दुकान से धुआ निकलता हुआ देखा तो दुकान के बाहर लिखे दुकानदार के फोन नबर पर उसे संपरक साधा और उसे इसके बारे में सुचना दी वहीं मौके पर पहुँचे दुकानदार ने स्वयम दुकान का शेटर खूला तो तब तक आग गोदाम ने बुरी तरह से फैल चुकी थी और समान चलकर राग बन चुका था इसकी सुचना पुलिस और दमकल विपाग को दे दी गई और मौके पर पहुँची दमकल विपाग की कई गाड़ियों ने बड़ी भी मुशक्त के बाद इस बहंकर आग पर काभू पाया इस इलेक्ट्रोनिक्स गोदाम में लगिया किती जादा भीहंकर भी की फायर ब्रिगेड को इस पर काभू पाने में काफी मुशक्त का सामना करना पड़ा हाला कि अभी आगजनी के कारनों का पता नहीं चल पा रहा है लेकिन गनीमत ये रही कि इस आगजनी की घटना में किसी का भी कोई जाने नुकसान नहीं हुआ है पंजाब के स्री टीवी के लिए पुलदीब कुमार की रिपोर्ट झाल झाल